नमस्कार दोस्तों आपका ड्रीम अप क्लासेस में स्वागत करता हूं उमीद है कि आप लोग सवस्त होंगे हम लोग अध्यायत तीन दो चरवाले रैखिक समिकलर यूग में के अंतरगत आज हम प्रशनावली तीन दसमलव दो के पहले प्रस्न को देखेंगे पहले प्रस्न म यह आए अब हम लोग क्यों करेंके इसको हम लोग सवाल करेंगे तो आइए अब हम लोग पाहला जैसा की सवाल आपको इसक्रीन पर दिखाई दे रहा होगा लिखा आए कि निम्र समस्याओं में रैखिक समिकलरों को यूग में बनाना है और उनके ग्राफी विदी से हल गय कच्छा 10 के 10 विद्यार्थियों ने एक गडित की पहेली प्रतियोगिता में भाग लिया यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से 4 अधिक हो लड़कों की संख्या से 4 अधिक है तो प्रतियोगिता में भाग लिये लड़कों और लड़कियों की संख्या कराएंगे तो पहले हम एक तो कियाओ यहां तरसी तो हल करेंगे किया वाओ पुल विद्द्ध ही टॉटल विद्ध्ध Арथी जो है कितने तटने जो किया hatte कु आ है कि यहाँ पर कुली विद्ध्धारत मिलेकर कुल कितने दस है लेकिन हमेंगे मालूम है कि कितने लड़के हैं और कितने लड़कियां हैं तो माल लेते हैं कि माना माना लड़कों की संख्या लड़कों की संख्या एक्स माल लेते हैं और लड़कियों की संख्या हम वाई माल लेते हैं ठीक है और कहरा है कि लड़कों लड़कियों मिलाकर कितने हैं दस है याने कि एक्स प्लस वाई बराबर दस इसको हम समिकरण एक माल लेते हैं तो यहां हमारा रैखिक समिकरण बन गया है अब देखेगा दूसरा क्या का रहा है कि यदि लड़कियों की संख्या लड़कों से चार अधिक हो अब प्रश्ना नुशार अब लड़कों की संख्या जो है लड़कियों की संख्या वाई है लड़कों की संख्या एक्स है बोला है कि लड़कियों की जो संख्या है लड़कों से चार अधिक है किससे लड़कों से तो जिससे कहेगा हम उसी में क्या करेंगे जोड़ देंगे तो लड़कों से चार अधिक है तो लड़कों में हम चार को जोड़ देगे तो इस प्रकार से हमारा या धूसरा भी समींकरण बन गया क्या बन गया एक्स अब प्लश इधर आएगा तो माइनस वाहिप हो जायेगा और ये इसको हम उधर बेउस देए माइनस 4 है कि यह करत दो हो गया अब इसको हम तो रेखिक समींक बना लिए अब हमें इसी को ग्राफ द्वारा कैसे हल करेंगे तो हम सभीक्रड एक लेंगे समिक्रड एक से तो समिक्रड एक एक्स प्लस वाई बराबर 10 तो हम क्या करेंगे एक ऐसे बाक्स बना लेंगे ठीक एक में एक्स एक में वाई तो यहां पर जब हम एक्स बराबर क्या माल लें जीरो जब एक्स बराबर अगर हम जीरो माल लेंगे तो वाई बराबर क्या हो जाएगा 10 आजाएगा कर इसी प्रकार से हम क्या माले सुन्य दस अब इसको हम आईये ग्राफ पर कैसे सो करेंगे तो आप ले करके क्या करेंगे एक सद्सक्राइब यह ता है वर्टिकल जो खीचा जाता है और इस प्रकार से यह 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 होता है ठीक है यह यह अच्छ हो गया है और यह और यहां पर यह क्या है जीरो जीरो यह हो गया है तो यहां पर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव दस इस प्रकार से एक सच पर हमने सो कर दिया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव दस तो अब हमें इन बिंद्यों को ग्राफ पर सो करना है तो सुन्ये दस एक स क्या है और वाई क्या है पहला क्या होता है एक सोता दूसरा वाई तो एक सके जीडो और वा शुक्र य क्या है दस तो कहां पर आजाएंगे यहां पर आजाएंगे कि पिदिश डिशे preparation इस अब इनको मिलाते वे इन दोनों बिंदों को मिलाते वे एक सिधी रेखा खीचेंगे इस प्रकार से ठीक है तो यह जो रेखा खीची जाएगी तो इस रेखा का समिक्रड क्या है एकस प्लस वाई एकस प्लस वाई बराबर 10 तो पहले समिक्रड को हमने ग्राफ पर परदस्शित कर दिया अब समिक्रड दो को लेते हैं समिक्रड दो क्या है एकस माइनस वाई या एकस माइनस वाई इक्वल टू माइनस फोर यह है समिक्रड दो है ठीक है हैं को अब क्या करते है इसको हम प्लस में इसको करते हैं तो यहां पर अगर हम इसको क्या करें इस प्रकार से शू करें ठीक है इस वाले टर्म को लेते हैं ठीक है यह वाला जो है क्या है एक्स प्लस वाई एक्स प्लस पूर इकल टू वाई इसी वाले को हम लेते हैं इससे आसान होगा यह एक्स हो गया और यह वाई हो गया ठीक है अब हम अगर एक्स बराबर क्या माले जीरो एक्स बराबर जीरो तो वाई कितना आ जाएगा चार आ जाएगा वाई कितना जाएगा चार यह हो गया अगर हम वाई को 0 माल ले वाई को क्या माल ले 0 लेकिन तब माइनस में आने लगेगा हम माइनस में नहीं लाना सोच रहे हैं तो अगर है यह हो जाएगा अब इसको क्या करते हैं सो करते हैं तो कौन-कौन से बिन्दू मिल गए सुन्य चार, दूसरा क्या है, एक पांच, ठीक है, अब इसको हम क्या करेंगे, संख्या रिखा पर पर दरसित करेंगे, यानि इस ग्राफ पर, पर दरसित करेंगे, ग्राफ रिया है, तो सुन्य चार, एकस क्या है, सुन्य, वाई कितना है, चार है, तो सुन्य चार, यहाँ पर यह लिखा हुआ है, फिर एकस अच्छा पर कितना है, एक है, और वाई अच्छा पर पांच है, तो यह सुन्य चार यहाँ पर है, और एकस अच्छा पर एक, और वाई अच्छा पर पांच, तो फिर को हम इस प्रकार से डॉॉटेड मिला देंगे यह हो गया यह बिंदू का निर्दसांग क्या हो गया 1,5 अब इन दोनों बिंदुऊं से मिलाती हुई एक रेखा कहींचेंगे अठीक है इस प्रकार से यह जो रेखा जाएगी सीधी आप खीचेंगे से तो क्या हो जाएगा यह एक्स प्लस 4 इक वाई हो इस रेखा का सबीख़र हो नहीं को इद है इस्वेत ये इस प्लस ये बराबर दस कि जो बिंदु ये इस बिंदु का ठीक है जब आप ग्राप बनाएंगे तो आपका सही आएगा सीध सीध में आएगा तो अब यह वाली जो दूरी है यह यह x होती है और यह वाली जो दूरी होती है y होती है ठीक है तो इस बिंदू का निर्दसां कितना है x अच्छ पर कितना है 3 और y अच्छ पर कितना है 7 है y बराबर 7 x बराबर 3 तो 3 7 तो यहाँ पर x बराबर 3 आ गया और y बराबर 7 एक्सक्या लड़कों की संख्या जाएगी तीन लड़कियों की संख्या साथ तो इस प्रकार से अगर हमें कोई भी 2 चरवाले रेखिक संहिकर दिए होंगे और उनको ग्राफी वी दी द्वारा करेणा होगा तो इसी प्रकार से हम पहले दो समिक्रड़ बनाएंगे उन समिक्रड़ों को जैसे मैंने बताया उसको सवाल करेंगे तो अमीद है कि आपको यह प्रस्ण समझ में आ गया होगा अगर कहीं पर भी आपको डाउट होता है तो आप कमेंड जरूर करेंगे ठीक है अगर मैंने डिस्क्रिप्शन में वा ठीक है तो इसका दूसरा प्रस्ण है पांच पेंसील तथा साथ कलमों का कुल मुल्य 50 रुपया है जबकि साथ पेंसील तथा पांच कलमों का मुल्य 46 रुपया है एक पेंसील और एक कलम का मुल्य हमें निकालना है तो क्या करते हैं पहले समिक्रड़ बनाते हैं रखिक समि पेंसिल का एक पेंसिल का मुल्य को मुख्या ने बराबर एक्स ग्रुपिया को ठीक है और एक कलम का मुल्य हम माल लेते हैं और एक कलम है का मुल्य कि तना हो वाय रुपया माल लेते हैं तो पहला प्रस्ण में क्या कह रहा है प्रस्णा नुशार कि पांच पेंसिल तथा साथ कलम पांच पेंसिल मतलब पांच एक्स और साथ कलम मतलब सेविन वाई का मुल्ले कितना हो रहा है पचास रुपया है जब कि साथ पेंसिल यानि के साथ एक्स और पांच कलम यानि पांच वाई बराबर च्यालीस रुपया है हो रहा है तो एक कलम और एक पेंसिल का मुल्ल यानि एक्स और वाई की वैलो निकालनी है तो यह हमारा समिक्रण यह को हुआ है एज समिक्रण दो विजगरती नुरूपड हमने कल लिया अब ग्राफिय विदी से किस प्रकार से हम एक्स और वाई का माल निकालेंगे इसको अब हम देखेंगे तो सबसे पहले क्या करना है जैसे मैं बता रहा हूं ऐसे ही करेंगे आप समिक्रण एक से समिक्रण क्या थाइक सेमे वाई कुल टूट फिप्ट यहाँ अब माल लेजे आप बाक्स बना लीजे इस प्रकार से X हो गया यह Y हो गया अगर हम Y बराबर क्या माल ले? 0 Y बराबर क्या माल ले? 0 तो यह पूरा टर्म क्या हो जाएगा 7Y पूरा 0 हो जाएगा और 5X बराबर 50 और X बराबर 50 बटे 5 पांच दहां में 50 तो आ जाएगा X 10 आ जाएगा तो एक समिक्रल तो यह बन गया और अगर हम Y की जगा मान ले 5 तो क्या जाएगा 5X गुड़े प्लस 7 गुड़े पांच अगर Y 5 मान ले बराबर 50 तो 5X और यह 7 प्लपे 35 इधर 50 में से माइनस करेंगे इधर प्लस है तो माइनस हो जाएगा तो बचेके कितना 15 एक्स बरावर 15 बट्टे 5 करेंगे आएगा 3 तो यह कितना जाएगा 3 तो अब आईए इसको हम पहले ग्राप पर प्रदसीत कर देतें इस रेखा को तो क्या मिल गया सुनने 10 पांच तो हम क्या करेंगे इस पर सो कर देते हैं कि यह यह अच्छो गया यह एक्स अच्छ गया ठीक है यह एक्स अच्छ अध्य वाइज अब यह मुल बिंदू सुन्य सुन्य अब यहां पर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव दस ग्यार बार इस प्रकार से हमने सो कर दिया एक सच को फिर वाई पर भी एक दो तीन चार पांच छे इस बिंदू का जो निर्देशांग होगा यह पर हो अगर इधर करेंगे तो साट आट नव दस ग्यारव 12 पहले एक्स अच लिखते हैं फिर एक्स लिखते फिर वाई लिखते हैं तो एक्स पर दस है वाई जीरो है तो यानि कि इस बिंदू का जो निर्देशांग होगा यहां पर होगा कि यह ठीक इस विंदू का निट दिसान कितना हो गया तीन पांच है अब हम इसको मिला देते हैं ठीक है तो इस रेखा का समय इसको और आगे बना देंगे इधर भी आप इसकेल से खिचेंगे तो सीधा आएगा तो क्या है इस रेखा की समिकर पांच यक्स प्लस सेविन वाई बराबर पचास यह से रेखा हो गया अब दूसरा समिकर लेते हैं ठीक है समिकर दो से समिकर दो क्या है सेविन एक्स प्लस पांच वाई बराबर चालीस यह है ठीक है चालीस है कि च्छी आलीस है देख लेते हैं एक बार चिक कर लेते हैं इसको आप अब यहां पर क्या करेंगे फिर वैसे ही बाक्स बनाएंगे ठीक यह एक्स हो गया और यह वाई हो गया अगर हम क्या करें एक्स बराबर 3 माल लेए एक्स बराबर 3 तो कितना हो जाया गया यह सात गुड़े 3 प्लस पांच वाई बराबर 46 तो सात्रिक का 21 प्लस 5 वाई 46 हो जाएगा यह तो 21 उधर जाएगा तो 46 और माइनस 21 कर देंगे तो कितना बचेगा यहाँ पर 5 यहाँ पर एक स्वारी दो हो जाएगा तो 5 आ जाएगा वाई कितना जाएगा 5 मिट 2 तो 35 यह कि हम इसलिए ऐसी संख्या गये पूर सब्सक्राइगे ताखी अम ग्राप पर असानी कि प्रदस्यथ करेंगे अगर भिन्य में होगा दस्मल्र में होंगे तो दिक्कत होगा प्रदर्स्यथ करने में हम प्यास करेंगे कि जो संख्या है मिलें वह पूर संख्या हो अब देखिए यहां पर अगर हम क्या करें X बarıबर माइनस दो माले कितना माले माइनस 2 तो X बरावर माइनस 2 मानेंगे तो इस condition में क्या हो जाएगा 7 गुड़े माइनस 2 5y बरावर 46 तो सातदुनी 24 माइनस 24 प्लस 5y बरावर 46 तो 5y बरावर 24 इधार है, माइनस उधार जायागा क्या जाएगा प्लस मों जाएगा 46 प्लस 14 कितना हो जाएगा साथ है ठीक है तो य बरावर कितना हो जाएगा बार पच्छे साथ तो एक्स की वैलू कितनी है माइनस दो और वाई की बार है तो इस प्रकार से अब हम क्या करेंगे कौन-कौनसे बिंदू हमें मिल गए ंपांच माइनस दो बार तो ति उसे पॉंद यह जी मिल गया हमें यहाँ पर यह 35 हो गया, है एक्स कितना है माइनस दू और वाई कितना है 12 तो इसको अब इधर माइनस में सो करना है तो X अच्छे तो माइनस 1 माइनस 2 तो यहाँ पर माइनस 2 हो गया और 12 अब 12 कहाँ पर है यहाँ पर तो इसको बढ़ाएंगे इधर इस टाइप से तो यहाँ पर ठीक है तो इस बिंदू का है यह क्या हो जाएगा माइनस 2 और 12 ठीक और एक हमारा 3 5 यहीं पर यह है अब इन दोने बिंदू से मिलाते हुए एक सीधी रेखा खिश देंगे ठीक है आप जब खिचेंगे इसकेल से खिचेंगे तो सही होगा आपका तो इसी बिंदू पर मिल गया तो यहाँ पर X कितना है X बराबर 3 और Y बराबर कितना आया है 5 इसका मतलब यह है कि एक पेंसिल का मुल्य कितना है तीन रुपया और एक कलम का मुल्य है पांच रुपया तो आपको जितना में मैंने बताया समझ में आ गया होगा कहीं पर भी अगर आपको डाउट होता है तो आप कमेंट जरूर करेंगे अगले वीडियो में हो लोग इसके प्रस्ण 2, 3 और 4 को भी देखेंगे तो कहीं पर भी अगर डाउट हो कमेंट जरूर करें और चैनल का आप लोग सपोर्ट करें और अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक सेर करें चलिए अगले वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए नमस्कार